पांडिया अगली गेन को ड्राइव किया ओन्दे राइज ओफसाइड में डीपिश कवर से बिल्कुल बाउंडे लाइन के नस्दीक से आकर गेन को फील्ड किया गया एक रन और बना 120 में दो ओबर किसा बाती के जाथ एस कमाल दी अवाज नू तां तुसी पचान ही गए हो ओके पचानों वी क्योंना जनाब साला तो एस अवाज नू सुन्देया दिली सांचो काइम हो गई है एक वक्त सी जदो टीवी दी दुनिया बौथ चोटी दुनिया सी रेडियो दा ही बोल पाला सी पार्ती क्रिकेट दी गाल करिये ता रेडियो एस खेट लई एक रेवलूशन साबित होया खासकर हिंदी कमेंटरी ने पार्तियानों क्रिकेट प्रती होर जादा रोमांच नाल पारदता 1980 तो बाद जेकर क्रिकेट पार्त दे विच प्रसिध होया ता ओस विच रेडियो ते हिंदी कमेंटरी दा वड़ा योगदान है ते एस नाल एक वड़ा नाम जुड़या है सुशील दोशी जी हाँ असी गाल कर रहे हाँ पद्धम श्री सुशील दोशी दी जिनानो कमेंटरी दा पीशम बतामा वी क्या जानदा है इंदोर दोस्तो रोशनी आदा शेहर है इंदोर नो क्या जानदा है कि ये मिन्नी मुंबई है और इंदोर जो है ओस दिनाल आठ, लिट्रेचर, कल्चर बड़ा गेरे तरीके दिनाल चुड़या हुया है इस तरह दियां परसनेलिटी जिन्दोर दिविच बहुँ जादा हो याने जिनाने वड़े वड़े नाम इस कला दिखे दर दिविच कमाई ने गुर्बानी वी अक्सर कहन दिया है कि हसना खेड़ना मनदा चाहे ति जदो हसन दिगाल लओं दिया है कुछ चीजा ना हो नसी अपनी जिन्दगी दिविचो मनफी कर चुके हैं से आने कहने है कि उची-ची हसन दिणाल की हुंदा है कि तवाडी तबलीट जड़िया खुषगवार हो जांति है पर आज दे मौडरन जमाने देविच की है कि जदो तो सिषी हसते हो इसननो गवारप्वने दी निशानी मनरे जान्दए अनपड़ता दी निशानी मननरे जान्दए और जिस्तर DRह कहनदे है कि समुंदर देविच शूक दियां लहरा किनारी ते आके निके-निके वट्ण दो रूपतार लें दिया ने तो आज कल खुल के हसन दी था जड़ी है उमल लई है निकी जहीं मुस्कुराहत ने जदो खेड़न दी गालाओं दिया ता खेड़ना भी सानो उचानाल पर पूर बना दिनता है इंडियन स्पोर्ट्स दी जदो गाल करिये ता एस दे विच क्रिकेट द नाम जड़ा है वो पहली कतार दे विच पहली सतर दे विच ओंदा है और क्रिकेट दे नाल एक बड़ा वड़ा नाम पदम श्री जुड़ा होया है अज असी ओना दिनाल थोड़ी मुलाकात करवान ज़ा रहे हैं मिस्टर सुशील कुमार होरी दोस्तो जदो गाल पदम श्री दी ओंदी है ता बहुत ज़ादा कुछ दसन वाड़ा रह नहीं जानदा किसे खास खेतर दे विच जदो किसे नूँ पदम श्री दिनाल नवाजया जानदा है ता एस तो ए बड़ी ही आम जई गाल है कि उनना दा ओस मुतलक बड़ा ही आला तरीन काम होंदा है मिस्टर सुशील दोशी जोने ओ इंडियन क्रिकेट कमेंटरी दे जगत दे विच एक बेताज बाद्शा मैं कह साकती है आवाज दे विच एक खास किसम दा बेस और जदो लिटरेचर दिगालाओं दिया या किसी चीजानों कौट करन दिगालाओं दिया ता अपने आप दे विच मैंनों लाग दावी कि ओना तो अच्छा हुन तक एस खीत दे विच किसे ने काम नहीं की था सुशील्टी प्रोग्राम विच स्वागत है धन्यवाद बहुत धन्यवाद रियली हमारा चैनल बेसिकली पंजाबी है पर आप हिंदी अच्छा समझते हैं तो मैं आगास हिंदी से करूंगी कहते हैं कि अजीब सा मिजाज है मेरे महबूब का पथर भी मारते हैं तो गुलाबों में लपेट कर विन इट कमस टू हिंदी कमेंटरी तो बात को एक खास तरीके से खास लहजे में ओड करके लोगों के सामरे प्रस्तित करना क्या ख्याल है यह बिल्कुल आपने सही चीज पकड़ी है देखे आप मेरे पिता जी हमेशा कहा करते थे और पुराने जिनतें भी गुणी जन है जो आवाज के दुनिया के जादू कर कहलाते हैं जिन से मेरा संपर्क हुआ वो हमेशा कहा करते थे कि देखे दिल से बोलिए और जब आप दिल से बोलेंगे महसूस करके बोलेंगे तो लोगों के दिल में उतरेंगे तो कोशिच यही करने चाहिए कि दिल से बोलिए दिल में उतरिए आप ज्यादा प्रभावशाली होंगे कम शब्दों में ज्यादा व्यक्त करने की कोशिश कीजिए जी आप एक लेखक हैं एक जर्नलिस्ट हैं और आपने कैसे चुन लिया कि मुझे अपना करियर जो है वो एक हिंदी कमेंटरी में क्योंकि एक ऐसा दौर था जहां पर मतलब माता पिता भी कहा करते थे क्योंकि एक अच्छा प्रोफेशन आप चुने तो उसमें से हिंदी कमेंटरी यह कहां से अगई बिल्कुल आपने मुझे यादे कि जब उनीस सो त्रेसट के आसपास की बात थी जब मैं हाइर सेकंटरी स्कूल में पढ़ता था तब लोग कहते थे कि मैं हिंदी में कॉमेंट टेस्ट मैंच देखना चाहता हूं तो पिता जी मुझे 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 बंबई ले गए अब उनको क्रिकेट में कोई दिल्चस्पी नहीं थी लेकिन उनको अपने बेटे में दिल्चस्पी थी और मद्यम वर्गी परिबार था लेकिन फिर भी मुझे दिखे तो टिकेट तो मिलते हैं नहीं पाचाथ हजार लोग अगर अंदर हैं स्टेडियम में तो पाचाथ हजार लोग बाहर खड़ें अंदर घुषने की तमन्ना लिए तो आप घुची नहीं सकते तिकेट हमारे पास था नहीं तो चार दिन तक हम पिता पुत्र बिल्चस्पी कि इर्दगिर्द चक्कर काटते रहें और चौथे दिन फिर एक पुलिस वाले को हमपरदया आ गई उसने तेखा है कि तो दो लोग चार दिन से भटक रहे हों क्या कोई जुगार नहीं हुआ जी पिताजी नहीं तो मुझे तो कोई दिल्चस्पी नहीं है ये मेरे बेटे क दिल तूट जाएगा ये इंदोर से आया है और ये मैश देखना चाहता है तो उन्होंने का देखे एचा करता हूं कि चाइपान के समय जब भीड बाहर आती है तब भीड के रेले के साथ मैं इसको अंदर कर दूगा लेकिन आपको बाहर ही खड़ा रहना पड़ेगा अब को चाहे पान का समय हुआ बीड जब अंदर गुसी तो मुझे पुलिस वाले ने अंदर कर दिया जी पिताजी ने का कोई बात नी मुझे कुछ दिल रह जाएगा तो मैं अंदर चला गया मैच में देखा मैंने रिची बेनाओ जो वर्ल्ड क्रिकेट चेप्रेंशिप टीम आस्ट्रेलिया की रिची बेनाओ नील हर्वे नॉर्मन ओनील रे लिंडवाल जो इतिहास प्रसिद्ध लोग जिनकी मैं कॉमेंट्री जिनके बारे में मैं फोटोग्राफ से कट्टे करता था वो रूबरू देखने रोमांच हो आया रोएं खड़े हो गए और तब मेरी द सब्सक्षार टो मैंने फिर सोचा क्या कभी मैं भी बेट सकता हूं तो क्या मालूम था कि किसी एक दिने कैसी कैफित होगी कि आपके लिए वो पर्ट्रिकुलर जीज जो होगी तॉ आपकी कि लिए होगी आपके नाम होगी देखे कभी कभी जगली सपने जब होते है कैसे उसी commentary box से मैंने अपने जिंदी के पहला test match किया, उसी commentary box से, 1972-73 में जब टीम आई, टॉनी लुइस की, तब पहला test match मैंने उसी जगे से commentary की, और तब मुझे बच्पन के सारी घटना याद, तब आज हम सोचते हैं कि हमें पदमुषी मिल गया, इतने सारे सम्मान मिले, लोगो तो हमारे पैर जमीन पर नहीं टिकते हैं, लेकिन जब हम सोचते हैं कि इनके पीशे किन लोगों की तपस्या रही, तो तब माता पिता का, उन तमाम लोगों का ध्यान आ जाता है, जिन्हों ने आपको बढ़ने में इतनी शाहिता की, चलिए हर एक बंदा चाहता है कि उसका उसके अर्मान जो हैं, वो पूरे हो, पर उन सपनों को हकीकत में बदलने के लिए, चलिए, जो हमारे पैरेंट्स है, वो हमें सपोर्ट करते हैं, पर आपकी भी एक अंदर एक खास किसम की आग लगी होती है, जो चिंगारी है, वो भड़क के आग बन जाती है, तो वो आप को कहीं न कहीं एक पुष करती है, कि आप एक पर्टिकुलर गोल पर जाएं, अल्तिमेटली महनत तो आपकी होती है, क्योंकि विन इट काम्स तु कमेंटरी तो आपको बहुत सारा कुछ पढ़ना होता है, आपको तश्मीहें देनी होती है, आपको खेल की समझ होनी चाहिए आप जिस बंदे के ऊपर कमेंटरी कर रहे हैं, उसके नेत्रित्व को आपको पता होना चाहिए, उसकी साइकी पता होनी चाहिए, उसकी खास आदतें जो हैं वो पता होनी चाहिए, बिल्कुल ठीका, आपने कि यह तमाम चीज़ें के लिए बहुत ही महतुपूर है, देखे हिंदी के लिए मेरा नाम जाना जाता है, तो देखे, व्यक्तिकत दिल्श्रस्पी हो, तो आप आगे जिंदिकी में बढ़ सकते हैं, मैंने बड़े-बड़े लेखुकों के उपन्यास और उनके कविताएं और सब पढ़ें, जैशंकर प्रसाथ पढ़ा, आचार चतुर्श आगे बढ़े जी और कॉमेंटरी का क्षेत्र मुझे बहुत लाला एत कर रहा था, बच्पन से बड़े-बड़े कमेंटरों कोई में नाकल किया करता था था बच्पन में, अंगरीजी में कमेंटरी होती थी, और किस्दा आपने याद दिलाया तो पहली बार में, जब इपरिदेश की ट्रोफी मैंचों की भी हंधी में कमधरी होनी चाईए, मैं तो 18-19 साल कही था, इंजिनीरिंग कॉल्ज में पढ्धा था, तो चूपना शोरू किया कि हंधी में कमेंटर चाहिए, तो सब ने कहा कि मिग जए्ट हांफ division between यहिंदी में कोई कमेंटरी हो सकती ह तब ऐसे में मैं चड़ी और हाफ बूश रट पहन कर कमेंटर बहाँ चला गया आकाश्वानी के स्टूडियो और स्टेशन डारेक्टर के पास गया कि साब मुझे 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 दीजे मैं कमेंटरी करना चाहता हूँ मुझे आदे नगरकर साफ थे अब स्टेशन डारेक्टर उन्होंने मुझे देखा उपर से नीचे तक देखा और फिर मुस्क्राए उन्होंने खा बॉई पुट न सम ग्रे हैर से एंड दन कम अरे भाई तजुरुबए के थोड़े सफेद बाल तो लाओ उसके बाद आना फि तो मुझे बागा दिया अब मैं तो लड़का ही था फिक्र नहीं कर रहा था आराम से घर चला गया लेकिन आखिर तक उन्हें शायद कोई मिली नहीं कॉमेंटर्स हिंदी में कॉमेंटर्स हो नहीं सकती तो पर उने लगा कि एक पागल सा लड़का आया था उसको ही बुला तो पहली कॉमेंटर्स की और मैं सच बताता हूं कि लोगों ने बहुत आलोचना की लोगों ने कहा कि ये क्रिकेट का सर्वनाश हो रहा है तब मेरे मासूम मंद 18-19 साल के जब अच्छे होते तो अगवारों में जब चपने लगा कि बहुत खराब कॉमेंटर्स हो रही है त बहुत दिल तूट गया तब माता-पिता ने भी का भई देखो करना है काम तो फिर मेहनत करके करो ऐसा नहीं कि आपको मौका मिल गया आप चले गया कुछ भी किया तब मैंने फिर भाशा बनाने पर ध्यान दिया जैसे मैंने सोचा कि हिंदी में सोचना है अंगरीजी में सो जोग के लिए जगह बनाता है और फिर स्कुएर कट करता है चार रंग के लिए तो इसमें क्या हुआ कि एक भाशा भी बन गई शैली भी बन गई और आपने महसूस करके बोला कि जो कुछ उसने किया आपने देखा मैं सुचता हूं महा भारत के शंजे की तरह है काम है तो कि जो आप लोगों को द्रश्य दिखा रहे है वो जमाना रेडियो का था तो तो रेडियो के माध्यम से जब लोग सुना करते थे कमेंटरी तो आपको आवास के जरिये दिखाना होता था अभी जैसे आपने एक्स्प्रेशन दिया कि एस इस ट्रोग कर दिया तो मतलब की लोगों को बहुत दिल्चस्प लगा करता था और साथ ही साथ मतलब जैसे मैंने बताया कि पहले के लोग कमेंटरी किया करती यह जो है ना यह जो क्रिकेटर है इनको ना नाखुन चबाने की बड़ी बहुत बुरी आदत है तो ऐसा कोई किस्ता हो तो हाँ ने देखे किस्ते तो बहुत सारे हैं एक इंगलेंड में मुझे यादे 1979 में मैच करने गया था कमेंटरी करने ओवल टिश्ट मैच था और भारत 438 रन जीतने के लिए बनाने थे उस जमाने हम भारत जीतता नहीं था जी मतलब 438 रन आखरी पारी में तो असा बहुता क झा यह जा रहे थे तो असा यहाद थे तो मैने पूछा कि यह हो रहा है मैं इतना रोमांच यह स्थिती में है और लोग शोड़ कर वापस जा रहे तो मैने एक से पूछा कि आप क्यो जा रहे हैं तो ऑन्ने भापने सचाए का ऑड़ का पहर्ण पらार है और दोगstoे प्रॉ करोनों लोग कान लगाएं, उनके साथ भी यही इस्थी थी, तो तब मैंने कहा था कि ये मैच अब कमजोर दिल के इनसानों के लिए नहीं रहे गया है. क्या बाद है? यह मैंने कहा था और नहीं नहीं दिल के लिए आञे कि इनसानों नहीं डी Base और दिल के साथ चैसे साथ झाश आप ही। आप कई जगे देखेंगे इंटर्व्यूस में या जो सोशल मीडिया पर यह कई यह चीज़ें जो मैंने नाइटिन सेविट जमाने में अगर कोई नाइटिन सेविटी नाइन की बात याद कर रहा है तो मैं समझता हूं कि हिंदी की बड़ी बारी जीत है जब हम कमेंटरी के मार्फत बात करते हैं तो जहन में बहुत सारी चीज़ें आती हैं क्या एक अच्छे कमेंटेटर को ऐसा होना चाहिए कि उसको सुसाइटी की समझ होनी चाहिए उसको लोगों की साइकी की समझ होनी चाहिए और कोई किसा ऐसा भी हमारे साथ शेयर करें कि कि भारत का पलड़ा है ना जो वो वीक होने वाला है या हो रहा है तो कहीं पर बायसनेस आई है देश प्रेम जागा है आपने पासा बलटा है यह सबसे बड़ी जो अच्छे कॉमेंटेटर्स लेते ना उनकी सबसे बड़ी विशेष्टा यह रहती है कि वो बिल्कुल भी बा जाने चाहिए उसी तरह से जब बल्लेबाज ने स्ट्रोक खेला तो आपको तुरंट बल्लेबाज बन जाना है क्योंकि आपको सोचना है कि यह स्ट्रोक कैसा खेला है एचा स्ट्रोक किया है ना गैंड बैट और पैड एक लाइन में दिया बिलकुल सही तक नीचे कि सिर ब इमोशनस बाद की बात है मुझे आदे एक मैच में भहरत बाकिस्तान का मैच हो रहा था और मैंने कहा था कि भारत बली दिल भारी तो होता हикा बाद में पता तो चलता है जिख और बहरत बाहार गयाव और भ Highway 6 बहुत दुख रहा है इंघ यह जीदा एक कि मैच में बंगलो उस समय सुनील गावसकर ने मुझे तो उस समय क्या होता था कि जैसी तो आपने कोई अच्छा वाकि बोला तुरंट घर वाले फोन करके बता देते थे क्योंकि टेलिविजन था नहीं रेडियो का जमाना था सारा देश रेडियो कान लगा है सुनता था तो मुझे सुनील है नहीं थे पराजे लेकिन पराजे दो अमेट अब क्रिकट को जिन्दा रखना थ है तो जीत कर जिन्दा रखो पराजी पराजेत हो क्या जिन्दा रखना किने का म Możlaत के मतलब ये था कि आब अगरbon आपर आई है खासकर कि भारत ही हम बात करें तो नहीं मिल सकती थी एक revolution साबित हुआ है रेडियो और हिंदी कमेंटरी क्रिकट के उस दौर में आपने बड़े मुद्दे की बात कही और यह बात जो आप कह रही हैं मेरे दिल के बहुत करीब है क्यूंकि मैं उस दौर से गुजरा हू जिस दौर में हिंदी कमेंटरी ने संघर्ष करके अपनी जगए बनाई वो मुझे याद है कि राज सिंग डूंगर पूर सुनील गावसकर यह जितने लोग यह कहते थे कि क्रिकट की हिंदी कमेंटरी ने गाउं गाउं गली चोरा हूं और महिलाओं में और खेती करने वाल मैं समझता हूं हिंदी कमेंटरी का और रेडियो कमेंटरी का योगदान उस जमाने में टेली विजन था नहीं और हिंदी कमेंटरी की विशेष्ता यह हमेशہ रही है जैसा आपने शुरू में भी कहा कि यह ultrasound करते हैं कि शब्दों के जरिए dau cold 감ben की डिया की कला रेडियो कम तो फिर आप मन में उस खिलाडी की तस्वीर बना लेते हैं, तो यह जो तस्वीर बनाने का जो मज़ा है इसलिए रेडियो कमेंटरी का जो मज़ा है, वो अलग तरहे का था, टेलिविजन में आप देख रहा है, आप सोते सोते भी मेश देख रहे हैं, तीन दफ़े आप मिस कर दिया तो फिर आया, तो रोमांच जो होता है, वो खत्म हो जाता है, अभी जैसे हम रेडियो के मतलग बात करते हैं, तो आज हमारा जैसे ट्रेवल टाइम जो है, वो बढ़ रहा है, तो हम टेलिविजन घर में बहुत कम देखते हैं, तो रेडियो आज भी जिन्दा है, वो अलग बात है कि कैफियत आज अलग है, पहले अजीब किस्म की हुआ करती थी, तो उस एक दौर में जब रेडियो क्रिकेट कमेंटरी के माधियम से, या क्रिकेट को बढ़ावा दे रहा था, तो एक दौर में जो तलफुस था, परननसेशन थी, उचारन था, उस पे बह आज, ये तो हिंदी भाषा का बिलकुल काफी जिसको कहते हैं कि सर्वनाश्टों नहीं कहना चाहता क्योंकि बहुत भारी पड़ेगा, लेकिन हिंदी भाषा के साथ बड़ा अन्याई कर रहे हैं कई लोग, तो मुझे तो खुशी होती हैं कई क्रिकेटर्स हिंदी कमेंटर इसलिए ना करें कि वो पैसा कमाना चाहते हैं, भई हिंदी के प्रति अगर आप पैसा कमा रहे हैं, तो उसके प्रति न्याई भी करें जिस भाषा के साथ बात करें, देखें, दुनिया भर में आप चले, पाकिस्तान में उर्दू सही बोली जाती है, फ्रांस में फ्रेंच चीन में मंडारिन सही बोली जाती है। बहरत ही ऐसा देश है जहां हिंदी व्याकरणी की द्रश्टी से गलत बोली जा रही है। तो मुझे बहुत दुख होता है। देखें इसमें कोई बहुत कोई मुश्किल भाषा नहीं आप कर सकते हैं। आप उधारन बता तो आपको भी हसी आजाएगी। एक खिलाडी थोड़ा सा गायल हुआ। उसके चलने का तरीका थोड़ा लड़खडाने लगा। तो एक क्रिकेटर जो हिंदी कॉमेंटरी कर रहे थे। उन्होंने कहा कि देखें उनके चाल चलन में फर्का गया। तो चलन में खड़ाब कर दिया। यहां, जब आप हिंदी को आप समान के भाशाच से जब नहीं देखते हैं। तो इस तरह के गलतिा होती है। वो आप संजीदा नहीं है, वो हम दुआ लिखते रहे, वो दगा पढ़ते रहे, का मामे ने महरम से भुझने बना दिया, तो यह यह बेकुल सही आपने नुकता पकड़ा, और इसके इलावा, जैसे आप कमेंटरी कर रहे होते हैं, मैंने पहले बात छेडी थी तो खही और च यह महरमान तो गधा पहल्वान, ऐसे कहते हैं, यहना, कि मालिक महरमान तो गधा पहल्वान, अब एक कमेंटर थी तो फंद्द्धा, यह तो गलत हो गया आप गधे को रिप्लेश कर रहे, तो इस तरह कर भानेदें छैजिद, आपको मालूम खही होते हैं, ओ लिए तो इसक थोड़ा संमझना चाहिए, थोड़ा समझना चाहिए, यह मुश्किल भाषा नहीं है, सडल भाषा है, लेकिन लोग कुशी तो समझते हैं कि हिंदी भी क्या भाषा है, चलो अपने को घास काट देनी है, पैसा कमाना, आगे निकल जाना, लेकिन कुछ कुछ कॉमें टिट्र अ और आपके मन में सीखने की तमन्ना है, तो फिर आप आगे बढ़ सकते हैं, हिंदी के साथ न्याय कर सकते हैं, हिंदी के साथ न्याय के अलावा उन दर्शकों के साथ और उन शोताओं के साथ आप न्याय करेंगे, जो करोनों की संख्या में हैं, देखे, देश की भाषा बिग यही सही चीज है, तो देश की भाषा खराब करने का हक आपको नहीं है, आप सीखे पहले हम आपका सम्मान करते हैं, यह जो आपने कहा है कि हिंदी भाषा जैसे पहले जब रेडियो शुरू में हम लोग काम जजदेव सींग करते थे, अब मैं करता था, तो हिंदी का एक पर् प्रयुक्त हो रहा है, तो अभी तो क्या है कि असा लगता है कि हिंदी के साथ अन्या हो रहा है, और मजाग की भाषा बन गई है, जी, हम बड़े ही back-to-back question answers कर रहे हैं, बड़ा मजा भी आ रहा है खेर बाचीत में, कुछ एक-दो सवाल और करूंगी मैं आपसे, जो इंड जी, कि मैं दो भार पाकिस्तान भी गया हूं, उनीस सो अठतर मने भी पाकिस्तान गया, जब पहली बार,,, बारत ने पाकिस्तान के खिला, आप आजधी के बार, शख्रंखलाख खेली थी, पाकिस्तान पहली बार गया थी, 1978 में भी आपई विजें कि आपतान थे, और 1982 में अब क्या होता है कि हम लोग तो जाते हैं रिष्टे बनाने के लिए, हम लोग सोचते हैं कि क्रिकेट एक ऐसा खेल है जो सब भी लोगों का खेल है, जो ऐसे लोगों का खेल है, जो चरित्र में विश्वास करते हैं, क्रिकेट को चरित्र बनाने वाला खेल कहते हैं, तो हम इस तरह से खेल की तरह से लेते ही नहीं थे कि भारत को हराना है बस इस तरह से लेते थे तो वहां अमपारिंग इतनी खराब थी कि जिसके आप कल्पना नहीं कर सकते हैं मतलब कि LBW एक एक खिलाडी पांच-पांच बार आउट हो जाता ता फिर भी आउट नहीं देते थे भारत को महां हारना पड़ा तब मुझे यादे कि Bishan Singh Bedi ने एक लिग भार टीम ही वापस बुला ली थी जब लगातार बाउंसर करने लगए जब हारने लगए तो बंपर करने लगए और नो बॉल और वाइट बॉल दी नहीं जाने लगी तो टीम ही बुला ली थी बाहर उन्हो लेकिन रिष्टे बनाने की जोगार में हम लोग उनसे क्रिकेट खेलते रहें। लेकिन आज का भारत बदल गया। देखें आज जो फिक्र नहीं करते हैं। आज हम हरार हैं। और चाहे क्रिकेट हो, हौकी हो, टेनिस हो। किसी भी खेल में पाकिटी दे रहें। चाहिकाबडीयो है, तो ऑज वभारत के ते लग हैu। यथ में इतनी प्रतिभाः हैं, कि अवहारे थे लग है। हमारा नजरिया बदल चुका है। चाहे थे थी पड़त थुका हैं। विकास भी भोथ हुआ। और भारतियों में प्रतिभा भी बहुत है और गौर्मेंट उस चीज को जो है वो बूस्ट भी कर रही है हम बहुत सारे फ्रंस पे आगे आए हैं बेशक वो साइन्स हो टेकनोलजी हो बहुत सारे फ्रंस पे इंडिया ने अपना पर्टिकुलर नाम बनाया है चली एक और बड द्रंस काश्या हूं और जैसे अंपएर के निरणय ओपर अपना निरणय नहीं देना वे कि लेकिन आज़ टेलिविजीन बै टिना साफ हो गया कि अव यह क्या करें लोगी दे देते हैं कि ये तो गलत निरणय हो गया। आज़ तो काफी वैसले सही हुई होते तो तीसरे अ प्रश से अधियर में जब से हुआ ए टेलिविजिन पे तो मैं देगें मैं तो अब आज गुछ पी करता हूं और अभी भी कॉमेंटरी करता हूं तरे पन साल कोमेंटरी के हो गए और जो की बहुत बड़ा आर्शा मैं समझता हूं पचास साल की पूरी कहानी बारति क्रिकेट कहानी मेरे सामने से गुजरी तो उसे साफ से मैं आपने आपको बड़ा बागिशाली समझ तब से लेकर आज तक क्या फरक क्या है आपको लगता है कि इतनी डेलिपमेंट हो गई है और लोगों का कुछ रुजहान कम हुआ है स्पोर्ट की तरफ जहादा हुआ है मैं आप क्या से मान लो तीन गंटे का पिक्चर देखना हुआ उसके बदलेती ये देखें इतना ग्लैमर इतना शोर शराबा और इतना सब कुछ भव्य ये सब देखते हैं तो उनको लगता है कि गजब की चीज़ है तो नए लोग इससे जुड़ गए है देखें एके बात लेकिन क्रिक क्रिकेत का खेल जिब शुड़रु है नहीं जिब शुड़रू हए तो नहीं देखें ड़ोग इसे पाजामा क्रिकेत कहने लगे और जब टी-20 क्रिकेत कहने लगे तो हम इह लोगों ने बों लेकिन आज देखें चagde cricket कहना चाहिए उधा हक में की अग क्रिकेट है लेकिन इसे मैंने जैसे बात शुरू की थी कि हमारी साई की जो है न हम बहुत ही हर एक चीज को लेकर के हाइपर हो जाते हैं हम में इतनी पेशेंस नहीं रही है कि हम 50 Overs का एक मैच देख सकें हम फट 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 खेल के माल फट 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 रिजल्स चाहते हैं तो का कहने ठीक है कि देर्य हम लोगों का हमारे चरित्र मेंसे कम होता जा रहा है यह बात सही है और यह खेल में नहीं हर दिशा में आप पहले भी जब आपसे चर्चा कर रहे था आप कह रही थी कि आचकल बच्चे रातो रात करोड़ पती बनना चाहते हैं मेहनत नहीं करना चाह कि विष्वक परिवरतन शीले है और दुनिया परिवरतन चीले और अगर परिवरतन को आप नका रहेंगे या उससे रूटेंगे तो दुनिया आपसे रूट जाएगी आप पीछे च्षी चुट जाएगे तो इसलिए है वक्त के साथ चलने के मजबूरी भी है तो ठीक है यह जरूरी भी है और यह ज़रूरी भी है इसमें से कही ने कही कुछ निकलेगा अच्छाइजी और अभी आखरी सवाल मेरा आप से यह है कि आप पदम श्री आपको मिला तो कैसा एक मन में था हुलास था खुशी थी अश्यरे था या हैरानी थी क्या वाट वस द फीलिंग न पदम श्री मिल गया यह सबसे बड़ी खुशी थी यह बहुत बड़ी बात है दूसरी खुशी यह रही कि पदम श्री मतलब आप राश्ट्रपती के सामने जब जाते हैं तो जिंदिगी भर हम फुटवर्क की बात करते हैं कि ऐसा फुटवर्क सही होना चीए तब हमने दे अच्छा जागरत ही कि तमाम लोग जो आपको इस मुकाम तक लेकर आए उनके प्रति आप शुक्रिया आदा करें मन ही मन और वास्तवी गूप में भी तो उनके प्रति आप हमेशा कहें कि हम आपके शुक्र कुजार हैं आप लोगों ने यहां तक पहुचाया तो हिंदी भ वो कहते थे कि देखें मेरे आप से कोई रिष्टधारी नहीं लेकिन मैं आप लोगों को साहता इसली कर रहा हूं और आप लोगों को हमेशा चाहता इसली हों क्यों कि आप हिंदी का काम कर रहे हैं तो यह मैं समझता हूं हिंदी को सम्मान मिला मेरा सम्मान यह मेरे व्यक्त करके यह बात कह रहा हूं जी बहुत मज़ा आया इस तमाम बात चीत में और भी और मन्था की और बातें करें पर कभी फिर आपसे मुलाकात होगी और आपका बहुत-बहुत शुक्रिया कि आपने इतनी दिल से बाते हैं और मुझे भी आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा जी बहुत-बहुत शुक्रिया